जैहन, नमस्कार, साथियों आज हम बात करेंगे पांस पॉइंट पर, फस्ट पॉइंट वारोपी का करोणू पैसा कहा गया, जाज का विसाय किसने कहा, नमबर दो में वारोपी थ्री में जेशियोज वार्श को फिर गाटे की संभावन है, आर्टी आई रिपोर्ट, तीसरे में डिसबेल्टी पैंसेन पर एफटी चंडिगर बेंच का स्वागतियों की फैसला, चौते में बिद्वा पैंसेन पूरु सैनिक के बराबर हो, इंडियन एक्सरेशन मुमंट की मांग, पांच में प्री 2006 के सेवा निवर्ट पैंसनर्स की पैंसन में सुधार की मांग, इस इसने चिट्टी लिखे है, पांचों पॉइंट जानते हैं इस वीडियो के माद्यम से, वीडियो सुरू करों, उससे पहले आपसे मेरा अन्रोथ रहेगा, चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं, या चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है, तो सस्क्राइब कर ल राएंक वन पैंशन की विसंगतियों का हल न निकालने पर सरकार को अपना रोज जता है, वर राएंक वन पैंशन पर खर्च किये गए करोणों रुप्य की जांच हो और अपरादियों को पकड़ा जाए, आगे उन्होंने कहा कि सरकार हमारी सांति पूर्ण तरीके से मांग स्विकार नहीं करेगी, तो आने वाले समय में काले जंडे दिखा कर सांसुतों का स्वागत किया जाएगा दोस्तों, ऐसा कि आप इस रिपोर्ट में पूरा देख पारें, अगली अपडेट है दोस्तों, यदि पूर्व सैने को की मांग, वारोपी बिसंगतियों पर न सु इस कॉलम में, तो ऐसी ही संभावना है, यदि बिसंगतियों में सुदार न करे या इसमें कुछ अमेंडमेंट न करे सरकार, तो यदि वारोपी 3 में भी आपको कुछ ऐसा ही नजर आएगा, यानि कि घाटा ही नजर आ सकता है दोस्तों, अब बढ़ते हैं अगली on it, time of accident, AFT यनि Armed Forces, Tribunal का कहना है, Disability Pension पर AFT चंडिगर बेंच ने एक स्वागत भरा फैसला सुनाते हुए, डिपेंडेंट पैंसिनर्स को न्याई दिलाया, दोस्तों, ऐसा हाथसा किसी के साथ न हो, हम सभी पैंसिनर्स, चाहे वो फैमली पैंसिनर्स हों, या मजबुरी इस पैंसिनर्स के हक में ये फैसला है, इसका पूरा बिसलेशन में आपको बताता हूँ, इसको समझने से पहले pension rule क्या कहता है, वो समझना ज़रूरी है, ordinary family pension ward में जब किसी सरकारी employee के माता पिता दोनों की death हो जाती है, तो उस condition में 25 साल की age तक उस dependent को pension दी जाती है, इस case में जो pension ले रहा था, इसके पिता 1994 में death हो गए और माता जी 1996 में death हो चुकी थी, नियम के आदार पर इनको 25 साल तक pension मिलने का पूरा अधिकार था और जो कि 2004 में पूरा हो गया था, यहनि कि 2004 में 25 साल किये हो गए थे और तब इनकी pension की बंद कर दीगी दोस्तों, ज physically disorder हो जाता है, तो उसे lifetime pension देने का अधिकार है, यह नियम कहता है, उसी आदार पर इनका जो 65% disabled होने के कारण, यह lifetime family pension के हगदार थे, इसी बेस पर इन्होंने अपना representation भेजा, जो कि PCD अलाबाद ने उनका claim reject कर दिया, यह कहकर कि parents के मरने के बाद यह disabled हुए है, इसलिए इ EFT मैं सौपा और EFT चंडी गड़क बेंच ने क्या फैसला सुनाया दोस्तों, बेंच ने फैसला सुनाते हुए, कहा कि दुरगटना के बाद आवे दक जीवन भर के लिए 65% बिकलांक हो गया है, और अब यह उसके जीवित रहने का महत्वण कारक है, वो जीवन भर पारवा अचे ने क्या कहा, वो पूरा आप यहां से देख सकते हैं दोस्तों, अगला अपडेक्ट आप देख पा रहे होंगे, यह ब्रीफ देख पा रहे होंगे, नीट फॉर विडोज पैंसन इक्वल टू एक्सरिस्मेंट पैंसन, यानि कि ये एक वारोपी की बहुत बड़ी बि चाबर हो, क्योंकि बीर नारी की पैंसन बहुत कम है, जो पैंसनर्स के जाने के बाद उसको परिवार चनला मुश्किल हो जाता है, पूरे देख में 6.45 लाग डिफेंस विडोज हैं, जिसमें से हर साल 40-50 जार जवान चले जाते हैं, और उसमें से 80% विडोज येशियो होते हैं, और उनको कोई रोजगार का भी साधन वहाँ पर नहीं होता है, और रोजमर्रा की जिन्दगी के लिए जैसे कि सिटी बिल है, गैस का बिल है, एजुकेशन इत्यादी बच्चों का बोज सड़न उस पर आ जाता है, और जो कि ये पैंसन बहुत कम है, इससे उसकी हाजी का चलाना मुश्किल हो जाता है दोस्तों, यहाँ पर आप चौते पॉइंट में देख पा रहे होंगे, बार जोन दोजार थैस को इंडिन एक्सरिस्मेंट का एक डेली ये से क्रेटरी इस डबलू से मिला और और उन्होंने मांग की थी कि दिदुआ पैंसन को इक्व मानना बहुत जरूरी है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, मेजर जनरल सद्विर सिंग साफ एडवाइजर है, युनिटेट फेंट आप एक्सरिस्मेंट के ये साइन किया है नोने, अगला अपडेट है दोस्तों, प्री टू थाउजन शिक्स के जो रिटारी है उनके बारे में भारत pensioner समाज, एक बहुत बड़ा organization है, जो कि भारत सरकार को चिट्टी time to time लिखता रहता है और pensioners के मामलों को उठाता रहता है, तो ये देटेट पांच जनुरी दोजार चौबीस को भेजा है नोने तो डॉक्टर जितेंदरा सिंग, Honorable Minister of State Independent Charging के पास है, और Prime Minister's Office, Personal Public Gravances and Pensions for the Ministry of Science and Technology, Department of Atomic Energy and Department of Space, नमबर दो, मैं the Secretary Government of India, Ministry of Personal, ARPG and Pensions, और थर्ड मैं the Secretary DOE, Ministry of Finance को इन्होंने चिट्टी लिखाया, जिसका subject आपके सामने है, Equal Pensions for All Ending Discrimination Against Pre-2006 Retiree के बारे में ये दिया है दोस्तों, अब इनका जो मामला था, 6th CPC में यहां पर दिया है, The Department of Personal and Pensions has implemented two distinct formulas for the 6th Central Pay Commission Recommendation, one for pre-2006 and another for post-2006 Retiree, this creates a strike drive resulting in significantly lower pension amount for pre-2006 pensioners and their family, तो ये जो 6th CPC का recommendation था दोस्तों, दो formulae से इनकी pension को calculation कर दिया, pre के लिए अलग कर दिया, post के लिए अलग कर दिया, क्योंकि उनको MACP लागू नहीं होने से उनकी pension में बहुत बड़ा अंतर हो जा रहा है, जैसे एक सिपाई एदी post-2006 के बार retiree आया है, उसको ACP1, ACP2 मिल रहा है, तो होलदार के pension में चले जाता है, और वहीं pre-2006 का जो retiree है, वो एक सिपाई की pension लेता है, जिसमें की huge gap हो जाता है, उसके pension में, इसी तरह हर एक rank का, नाएक, होलदार, नाइफ सुपदार, सुपदार, यहने की जो भी rank है, सब के pension में काफी बड़ा gap हो जाता है, इसलिए सरकार को यहां बात माननी चाहिए, और यह जो gap है, इसको दूर करना चाहिए, ताकि pre-2006 के retiree की pension ठीक हो सक है, दोस्तों, तो यह थी आज की जानकारी, जानकारी आपको ठीक लगी, तो वीडियो को like, share करें, फिर मिलते हैं किसी अन्य अपडेट के साँ, तब तक के लिए जय हैं, जयवार